Welcome back दोस्तों, मैं आदित्य गुप्ता फ्रॉम एनआईटी जमशेदपुर आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल टीबीआईटी में। तो दोस्तों, एसिड बेस एंड सॉल्ट के इस लेक्चर में हम पढ़ने जा रहे हैं पीएच स्केल के बारे में। उसके बाद हम देखेंगे importance of pH in our daily life, यानी हमारे डेली लाइफ में पीएच का क्या रोल है, क्या इंपॉर्टेंस है, उसको समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहले हम देखेंगे strength of acid and base solution, यानी कि आपका पीएच स्केल के बारे में। अब पीएच देखिए लिखते कैसे हैं। पीएच लिखने का तरीका होता है कि स्मॉल पी आप लिखेंगे और कैपिटल एच लिखेंगे। अब इसका मीनिंग समझते हैं। ये जो आपको स्मॉल पी है इसका मतलब होता है पोटेंस, और पोटेंस आपका एक जर्मन वर्ड है जिसका मीनिंग होता है पावर। इंग्लिश में इसका मीनिंग हुआ पावर। और ये जो एच लिखा है बाद में, इसका मतलब होता है हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन। आपका जो हाइड्रोजन आयन होता है, यानी आप जिसे H plus लिखते हैं, इसका कंसंट्रेशन। तो अगर पीएच को साथ में देखा जाए तो पीएच का सिंपल मीनिंग हो जाएगा power of hydrogen ion concentration. अब इसका हिस्ट्री भी थोड़ा देख लेते हैं। पीएच स्केल आप 1909 में डिस्कवर किया गया था। कब? 1909 में। और साइंटिस्ट का नेम क्या था? सोरेनसेन। आप नेम भी एक बार ध्यान रखिएगा, ईयर वैसे भी उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, पर ईयर और नेम दोनों ध्यान रखने में आपका फायदा होगा। साइंटिस्ट का नेम है सोरेनसेन। अब यहाँ पर हमने जो ये हाइड्रोजन आयन टर्म यूज किया, हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन, इसका मीनिंग समझते हैं। देखिए लास्ट लेक्चर में अगर आपको याद हो तो हमने आयनाइजेशन की बात की थी, और आयनाइजेशन का मीनिंग हमने क्या पढ़ा था कि आयंस में ब्रेक होना। अब जो हमारा वाटर होता है, वाटर मतलब H2O, इसका आयनाइजेशन बहुत कम होता है, और ये आयनाइज किस में होता है? H plus ion और OH माइनस आयन, यानी हाइड्रोजन आयन और हाइड्रोक्साइड आयन में। अब जब कभी भी हम कब प्योर वाटर लेते हैं, किस तरह का प्योर वाटर, तो उसमें जो हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन है और जो हाइड्रोक्साइड आयन कंसंट्रेशन है, हाइड्रोजन आयन और हाइड्रोक्साइड आयन दोनों का कंसंट्रेशन बराबर होता है। अब देखिए कंसंट्रेशन लिखने का तरीका क्या होता है। कंसंट्रेशन जैसे आपको H plus का लिखना है तो आप H plus लिखेंगे, इसके बाहर आप ऐसे स्क्वायर ब्रैकेट लगाएंगे। स्क्वायर ब्रैकेट का मतलब होता है कंसंट्रेशन। तो जब आप कभी प्योर वाटर ले रहे हैं तो उसमें H plus ion का concentration OH minus ion concentration के बराबर होता है, यानी ये इक्वल अमाउंट में प्रेजेंट होते हैं। और इसी की वजह से जो आपका प्योर वाटर है ये ना तो एसिडिक होता है ना ही बेसिक होता है, ये आपका न्यूट्रल होता है। Pure water is neutral. अब देखिए पीएच का कॉन्सेप्ट कैसा है वो समझते हैं। जैसे हमने कोई एसिड ले लिया और साथ में हमने वाटर लिया, तो हमको पता है एसिड से हमको क्या मिलेगा, H प्लस आयन मतलब हाइड्रोजन आयन, साथ में एक नेगेटिव आयन, और उसके साथ वाटर में याद करिए, वाटर में क्या मिल रहा है, H प्लस और OH माइनस, यानी हाइड्रोजन और हाइड्रोक्साइड आयन। अब जाहिर सी बात है जब हम एसिड मिला दिए हैं तो हमारे पास जो H प्लस आयन कंसंट्रेशन है इस पूरे सॉल्यूशन में वो बहुत ज़्यादा हो जाएगा। क्या होगा, जो हमारा H प्लस आयन का कंसंट्रेशन है वो बहुत ही ज़्यादा हो जाएगा। OH माइनस आयन तो आपका रहेगा ही, पर H प्लस इतना ज़्यादा हो जाएगा कि इसका इफेक्ट जो है वो हमें बहुत कम दिखेगा। अब जितना ज़्यादा H प्लस आयन कंसंट्रेशन होगा उतना ही ज़्यादा एसिडिक नेचर होगा। एसिडिक नेचर हम यहाँ किसकी बात कर रहे हैं, इस सॉल्यूशन की। कहाँ, जहाँ पर हमने एसिड और वाटर दोनों को साथ में मिलाया है। तो देखिए अगर हम स्टार्टिंग से समझें तो H2O हमारा जैसे न्यूट्रल वाटर हो गया, प्योर वाटर, ये H प्लस और OH माइनस आयंस में ब्रेक हुआ। अब इसमें हमारा जो क्वांटिटी है वो दोनों बराबर होता है, जिसकी वजह से प्योर वाटर का जो पीएच है वो सेवन होता है, या फिर हम कहते हैं प्योर वाटर हमारा न्यूट्रल है। पर अब इसी वाटर में हम जब किसी एसिड को मिला रहे हैं तो क्या होता है, हमारा H प्लस आयन कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि हमें पता है एसिड किस में ब्रेक होता है, हाइड्रोजन आयन और साथ में कोई नेगेटिव आयन, और हमें वाटर भी पता है किसमें ब्रेक हो रहा है, H प्लस और OH माइनस में। तो ओवरऑल हमारा जो ये सॉल्यूशन है एसिड और वाटर का, इसमें हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा हो जाएगा, इंक्रीज कर जाएगा, जिसकी वजह से हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन बढ़ेगा और हमारा एसिडिक नेचर बढ़ जाएगा। अब इसी तरह अगर हम कोई बेस ले रहे हैं और उसमें वाटर मिला रहे हैं तो क्या होगा, हमको पता है बेस के केस में हमें OH माइनस आयन मिलता है और वाटर में आपको क्या मिलेगा, H प्लस और OH माइनस आयन। तो इस केस में क्या होगा, आपका जो OH माइनस कंसंट्रेशन है, हाइड्रोक्साइड आयन कंसंट्रेशन, वो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, वो बढ़ जाएगा, जिसकी वजह से जो आपका बेसिक नेचर है वो बढ़ जाएगा। अब देखिए यहाँ जो आपका बेसिक सॉल्यूशन है, मतलब आप बेस और वाटर मिला रहे हैं तो इसमें आपका हाइड्रोजन आयन तो प्रेजेंट है, पर यहाँ पर OH माइनस आयन इतना ज़्यादा होगा कि ये जो H प्लस आयन है इसका एसिडिक नेचर कम हो जाएगा, इसका इफेक्ट नहीं पता चलेगा, जिसकी वजह से जो हमारा ओवरऑल सॉल्यूशन है बेस प्लस वाटर का वो बेसिक इन नेचर होगा। और मेन रीजन क्या है, OH माइनस आयन कंसंट्रेशन, जितना ज़्यादा ये होगा उतना ही ज़्यादा हमारा बेसिक नेचर होगा। तो अब ये दोनों एग्जाम्पल देख के हमको क्या पता चला, ये जो आपका फर्स्ट एग्जाम्पल लिया था हमने एसिड प्लस वाटर और यहाँ बाद में बेस प्लस वाटर, दोनों का एग्जाम्पल्स हमको ये पता चल रहा है कि अगर हम एसिड सॉल्यूशन लें या फिर बेस सॉल्यूशन लें, दोनों में हमको एक चीज़ कॉमन है।
वो है हाइड्रोजन आयन। जो आपका H plus ion है वो दोनों में मिल रहा है। देखिए यहाँ पर भी आपका H plus ion है जब आपने बेस लिया है, और यहाँ पर भी जब आपने एसिड लिया था तो उस केस में भी H plus ion same था, मतलब कॉमन था। अब इसी बात को, इसी प्रॉपर्टी को यूज करके जो हमारे साइंटिस्ट थे सोरेनसन, उन्होंने 1909 में, कब? 1909 में, 1909 में जो पीएच स्केल है उसकी डिस्कवरी की, और उन्होंने बोला कि जो हमारा स्ट्रेंथ है किसी भी एसिड सॉल्यूशन का या फिर किसी भी बेस सॉल्यूशन का, उसको हम हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन का यूज करके रिप्रेजेंट कर सकते हैं, दिखा सकते हैं। तो यहीं से आपका पीएच स्केल आया। अब पीएच स्केल में क्या था आपका? नंबरिंग था। नंबरिंग कहाँ? 0 से लेकर 14 तक, और बीच में आपका ये हो गया 7। और जो हमारे साइंटिस्ट सोरेनसन थे उन्होंने एक पॉइंट बोला कि पीएच ऑफ अ सॉल्यूशन, किसी भी सॉल्यूशन का जो पीएच होगा वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा। इनवर्सली मतलब 1 अपॉन किसके? हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन के। इसका मतलब जितना ज़्यादा हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन होगा उतना कम पीएच होगा, जितना कम हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन होगा उतना ज़्यादा पीएच होगा। अब अगर हम इसको ऐसे समझें कि जैसे हमने कोई स्ट्रॉन्ग एसिड ले लिया, अब हमको पता है, हमने लास्ट स्लाइड में पढ़ रखा है कि स्ट्रॉन्ग एसिड के केस में आपका जो H plus ion concentration होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। H plus ion concentration बहुत ज़्यादा हुआ, इसका मतलब 1 अपॉन H plus ion ये टोटल क्वांटिटी छोटा हो गया। जब H plus ion आपका ज़्यादा है तो 1 अपॉन H plus कम हो गया, इसका मतलब जो आपका पीएच होगा वो कम होगा। तो यहाँ से पता चला कि जो हमारे स्ट्रॉन्ग एसिड हैं उनका पीएच कम होता है, लो पीएच। इसी तरह अगर हम सोचें कि हमने वीक एसिड ले लिया कोई, अब वीक एसिड में हमको पता है कि H plus ion होता तो है पर बहुत ज़्यादा नहीं होता, कम होता है। अब जब उस कम क्वांटिटी को 1 अपॉन करेंगे तो वो बड़ा हो जाएगा, इसका मतलब पीएच ऑफ वीक एसिड क्या होगा, ज़्यादा होगा आपका, किससे? स्ट्रॉन्ग एसिड से। तो वीक एसिड का हाई पीएच होगा। अब ये देखिए स्केल को थोड़ा समझते हैं। 7 आपका होता है न्यूट्रल, यानी ना वो एसिड की एसिडिक नेचर है ना वो बेसिक नेचर है। अब 0 से 7 में होते हैं आपके एसिड, 0 से 7 में आपके सारे एसिड्स के पीएच होते हैं। 7 से 14, 7 से 14 में आपके बेसेस, जितने भी बेस हैं उनके पीएच होते हैं। अब पीएच स्केल में जितना कम से कम पीएच होगा, जैसे ये 1 2 3 4 5 6 ऐसे नंबरिंग कर देंगे, जितना कम पीएच होगा, वन टू जैसे हो गया, उतना ही स्ट्रॉन्ग एसिड होगा, उतना ही स्ट्रॉन्ग एसिड होगा। और जैसे जैसे हम थ्री फोर फाइव सिक्स इधर की तरफ आएंगे, फाइव सिक्स सेवन की तरफ आएंगे, ये आपका वीक एसिड होता जाएगा। ये जो रीजन आप देख रहे हैं ये आपका वीक एसिड हो गया। इसी तरीके से आप जैसे सेवन के आगे बढ़ेंगे थोड़ा, ये आपके वीक बेस होंगे, और जो इधर एंड में होंगे इलेवन ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन, जिसका पीएच ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन होगा, ये आपके बहुत स्ट्रॉन्ग बेस होंगे। कैसे? Strong base. तो समझिए एसिडिक और बेसिक नेचर कैसे चेंज हो रहा है। आपका पीएच स्केल कहाँ से है? जीरो से लेकर फोर्टीन तक है। सेवन पर आपका सॉल्यूशन न्यूट्रल होता है। वन से सेवन में, जीरो से सेवन में सॉरी, आपके एसिड्स होते हैं, और सेवन से फोर्टीन में बेसेस होते हैं, जिनका भी पीएच वन से सेवन या फिर सेवन से फोर्टीन में जो भी आ रहा है उस अकॉर्डिंग एसिड या बेस का नेचर डिसाइड होता है। अब जितना कम पीएच होगा, जैसे वन टू थ्री इधर कम साइड हो गया, वो आपके स्ट्रॉन्ग एसिड हो गए। अब जैसे जैसे पीएच बढ़ेगा वैसे वैसे आपका एसिडिक स्ट्रेंथ कम होगा, ये आपके वीक एसिड में आ जाएंगे फोर फाइव सिक्स वाले। ठीक इसी तरह ये जो आपके एट नाइन टेन इधर के बेस हैं, ये आपके वीक बेस हैं। किस तरह के? वीक बेस हैं। और जैसे जैसे आप फोर्टीन्थ की तरफ जाएंगे, एंड के साइड जाएंगे, तो ये आपका स्ट्रॉन्ग बेस होता जाएगा। अब इसको मैं आपको एक प्रॉपर डायग्राम से समझाता हूँ तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा। ये देखिए, ये आपका पीएच स्केल है। पीएच देखिए यहाँ नंबरिंग दिया हुआ है जीरो वन टू थ्री, कहाँ तक? फोर्टीन तक नंबर है। अब इसमें क्या कह रहा है देखिए, these pH values are for acid. ये जो जीरो से सेवन तक है, ये जितने भी पीएच वैल्यू हैं जीरो से सेवन तक, ये आपके एसिड के लिए हैं। और वहीं सेवन से फोर्टीन यहाँ तक जो है आपके बेसिस के लिए हैं या फिर एल्कलीज। एल्कलीज क्या था आपका? जो बेसिस सॉल्युबल इन वाटर हों। और सेवन पे आपका हो जाएगा न्यूट्रल, यानी ना वो एसिडिक है ना वो बेसिक है। अब देखिए यहाँ पर क्या है, जितना कम पीएच है उतना ही स्ट्रॉन्ग एसिड है, यही अभी मैंने समझाया था। फिर जैसे जैसे हम सेवन के साइड आ रहे हैं, ये जो एसिडिक स्ट्रेंथ है वो कम होता जा रहा है, ये वीक एसिड होता जा रहा है। अब यहाँ देखिए सेवन पे न्यूट्रल हो गया। अब सेवन के बाद आपका वीक, अब सेवन के बाद आपका बेस स्टार्ट होता है। सेवन के बाद आपका जो स्टार्टिंग है एट नाइन टेन, ये आपके वीक बेस होते हैं या फिर वीक अल्कली। फिर आपका जैसे साढ़े दस या ग्यारह के पार होता है, जैसे आप फोर्टीन के साइड जाते हैं, ये आपका स्ट्रॉन्ग बेस होता जाएगा या फिर स्ट्रॉन्ग अल्कली। तो देखिए सेवन से आप जीरो की तरफ जाएंगे, सेवन से आप नीचे जाएंगे तो आपका जो एसिडिक नेचर है वो बढ़ेगा। सेवन से जीरो जाने पर आपका एसिडिक नेचर बढ़ेगा। ठीक उसी तरह अगर आप सेवन से फोर्टीन की तरफ जा रहे हैं, बढ़ रहे हैं, तो आपका जो बेसिक नेचर है वो बढ़ेगा।
और अगर H plus ion concentration के टर्म में देखें तो जैसे आप सेवन से, ये आपका सेवन हो गया, सेवन से ज़ीरो के साइड जाएंगे तो आपका H plus ion concentration जो है वो बढ़ेगा। और हम हमें ऑलरेडी पता है कि जितना ज़्यादा H plus ion concentration होगा उतना ही ज़्यादा एसिडिक नेचर होगा, उतना ही स्ट्रांग हमारा एसिड होगा। ठीक उसी तरह अगर सेवन से हम फोर्टीन की साइड जा रहे हैं तो हमारा H plus ion concentration तो कम होगा, पर जो OH माइनस कंसंट्रेशन है यानी हमारा जो हाइड्रोक्साइड आयन कंसंट्रेशन है वो बढ़ेगा। और जितना ज़्यादा OH माइनस कंसंट्रेशन होगा हमको पता है कि उतना ही ज़्यादा ये बेसिक नेचर बढ़ेगा। अब देखिए दोस्तों, कंपटीशन में क्या होता है, कभी-कभी न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछ लेता है। तो न्यूमेरिकल क्वेश्चन के लिए आप फॉर्मूला देखिए कहाँ से आएगा। ये हमने लास्ट स्लाइड में देखा था ना, pH is inversely proportional to one upon H plus ion. यहाँ से एक फॉर्मूला आता है और उस फॉर्मूला को हम लोग याद कर लेंगे। और कभी-कभी उस फॉर्मूला से हमका डायरेक्ट न्यूमेरिकल या फिर डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है। फॉर्मूला है H plus ion concentration. देखिए H plus ion concentration कैसे लिखेंगे, H plus लिखेंगे, साइड में स्क्वायर ब्रैकेट लगा देंगे। जो हमारा H plus ion concentration होता है वो है टेन की पावर माइनस पी एच, टेन की पावर में। या फिर आपका एक दूसरा फॉर्मूला क्या बन जाता है कि pH is equal to negative logarithm. Logarithm आपका एक फंक्शन होता है, negative logarithm of H plus ion concentration, H plus ion concentration, और इसका बेस टेन है। तो देखिए सेकंड फॉर्मूला तो उतना यूज नहीं आएगा, पर आपका जो फर्स्ट फॉर्मूला है ये आप न्यूमेरिकल वगैरह में बहुत जगह देखे होंगे। न्यूमेरिकल वगैरह में आपको कैसे दे देगा, जैसे बोल देगा किसी सॉल्यूशन का पीएच दो है, सॉल्यूशन पीएच का दो है। अब आपको इसमें पूछ लेगा कि आप हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन बताओ। तो देखिए कैसे आप सॉल्व करेंगे, आप इस फॉर्मूला में पुट करिए, आपका ये आंसर एक बार में आ जाएगा। तो फॉर्मूला में पुट करते हैं, देखिए क्या आ गया, H plus ion concentration क्या होगा, टेन की पावर माइनस पीएच, टेन की पावर माइनस पीएच। अब टेन की पावर माइनस पीएच क्या बोल रहा है यहाँ पर, टू पर। तो हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा कि जो हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन है पीएच टू पर, कितने पर, दो पीएच पर, वो है टेन की पावर माइनस टू, या फिर आपका वन अपॉन हंड्रेड। टेन की पावर माइनस टू को आप लिख सकते हैं वन अपॉन हंड्रेड। ये हो गया आपका हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन। अब देखिए एक छोटा सा पॉइंट और, ये जो आपका पीएच होता है जीरो से फोर्टीन में, ये जब हम लिखते हैं ना, जैसे हम लिख दिए पीएच सेवन हो गया, तो अगर कहीं पीएच सेवन लिख रहे हैं तो इसके आगे हम कुछ लिखते नहीं हैं, ये यूनिट लेस क्वांटिटी है, इसका कोई यूनिट नहीं होता है। जो हमारा पीएच स्केल है, जो हम पीएच डिनोट करते हैं, इसका कोई यूनिट नहीं होता है। जैसे यहाँ pH is equal to two लिखें, इसके आगे कुछ यूनिट नहीं लिखेंगे। और ये जो आपका सेकंड फॉर्मूला था, इसको लिखने का एक और तरीका है, वो है लॉग टेन और माइनस को हटा के आप अगर सॉल्व करेंगे तो इसको ऐसे लिख सकते हैं one upon H plus ion.
अब ये तो था H plus के टर्म्स में, इसी तरह आप OH माइनस के टर्म्स में भी लिख सकते हैं और वहाँ पर लिखने का तरीका आपका अलग होगा। जैसे आप P ऑफ H लिख रहे हैं मतलब power of hydrogen ion concentration, वहाँ आप लिखेंगे P of OH। P of OH आपका क्या हो जाएगा, negative logarithm of OH minus concentration. जैसे आपने अभी H plus ion concentration पढ़ा, वैसे यहाँ हो जाएगा negative logarithm of OH minus concentration और इसका बेस क्या होगा, 10। अब एक दो क्वेश्चन इस पर देख लेते हैं। क्वेश्चन है pH value of a solution is 5, pH किसी सॉल्यूशन का हमको 5 दिया हुआ है। अब इसके बाद कह रहा है कि हम इसमें एसिड ऐड कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, एसिड ऐड कर रहे हैं, और इसके बाद जो हमारा पीएच है वो चेंज होकर 4 हो जा रहा है। पीएच पहले चार, पहले 5 था, फिर हमने इसमें एसिड ऐड किया और उसके बाद जो हमारा फाइनल पीएच है वो 4 हो गया। तो क्वेश्चन में पूछ रहा है हमको change in hydrogen ion concentration. Question में पूछा है change in hydrogen ion concentration, और ये क्वेश्चन अभी हाल ही में किसी बच्चे ने डाउट भी पूछा था। तो देखिए उस बच्चे का डाउट भी क्लियर हो जाएगा और साथ में आप सबको भी समझ में आ जाएगा कि इसको सॉल्व कैसे करना है। तो देखिए जब पीएच 5 है तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन। जब आपका पीएच 5 है, हमको फॉर्मूला क्या पता है कि H plus ion concentration is equal to 10 की पावर माइनस पीएच, ये हो जाएगा आपका 10 की पावर माइनस फाइव, ठीक। ये हो गया आपका एच वन मान लीजिए जैसे स्टार्टिंग में। अब जब आपने एसिड ऐड कर दिया उसके बाद आपका पीएच हो गया 2, तो बाद में आपका जो हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन है यहाँ पर 2 लिख दे रहे हैं, मतलब बाद में ये हो जाएगा 10 की पावर माइनस पीएच। फॉर्मूला तो वही रहेगा जो अभी हमने लास्ट पेज पे देखा है। ये हो गया 10 की पावर माइनस फोर। अब यहाँ पर एक छोटा सा बात आप लोग और याद रखिएगा, ये जो कंसंट्रेशन हम लोग लिखते हैं ना स्क्वायर ब्रैकेट में ऐसे H plus करके, और बाद में जैसे कोई नंबर आया x, उसका जो यूनिट होता है वो होता है कैपिटल एम। कैपिटल एम मतलब मोलैरिटी। तो यहाँ पर 10 की पावर माइनस फाइव ये m हो गया और यहाँ पर भी ये m है आपका। अब यहाँ पर क्वेश्चन में क्या पूछा है, change in H plus ion concentration. तो देखिए चेंज आपका क्या हो जाएगा, जो आपका final H plus ion concentration है मतलब 10 की power minus four divided by आपका इनिशियल स्टार्टिंग में क्या था H plus ion concentration 10 की पावर माइनस फाइव, ये आ गया आपका 10। अब ये जो 10 आंसर आया इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि जो H plus ion concentration है वो 10 टाइम्स इंक्रीज हो रहा है, वो 10 गुना बढ़ रहा है। H plus ion concentration 10 times increase हो रहा है। कब हो रहा है, जब हमारा पीएच 5 से 4 आ रहा है। और ये तो जाहिर सी बात है होना ही था, क्यों? क्योंकि हमको पता है जैसे जैसे पीएच कम होगा, जैसे जैसे हमारा पीएच कम होगा वैसे वैसे हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन बढ़ता जाता है। तो अगर यहाँ एक पीएच से चेंज हो रहा है मतलब 5 से 4 आ रहा है, तो जो हमारा H plus ion concentration है वो 10 गुना बढ़ रहा है।
इसी तरह अगर सेम क्वेश्चन में हमारा पीएच पाँच पहले लेते और बाद में जैसे समझिए पीएच चार की जगह यहाँ तीन होता तो उस केस में क्या होता, आपका यहाँ पर माइनस थ्री आ जाता। माइनस थ्री करते तो ये आपका ओवरऑल सॉल्व करके हंड्रेड आ जाता। यानी कि अगर आपका पीएच पाँच से, यहाँ ऊपर लिख दे रहा हूँ, अगर पीएच पाँच से तीन हो रहा है तो उस केस में आपका जो हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन है वो दस की जगह सौ गुना बढ़ रहा है। कितना? हंड्रेड टाइम्स। तो इसी टाइप का आपका बेसिक क्वेश्चन आ सकता है अगर आपका न्यूमेरिकल आता है किसी भी एंट्रेंस एग्जाम में। देखिए जल्दी तो आपको पूछेगा नहीं न्यूमेरिकल पीएच से, क्योंकि आपका एनसीईआरटी में नहीं गिवन है, पर क्योंकि ये टॉपिक 11th का है और आप लोग एग्जाम प्रिपेयर कर रहे हैं 11th के लिए या फिर Diploma Engg के लिए, तो वहाँ पर आपको एसिड बेस पढ़ाया जाएगा और वहाँ पर आपको ये फॉर्मूला यूज़ कराया जाएगा। तो क्या होता है, कभी-कभी कंपटीशन में आपको थोड़ा हाई लेवल का क्वेश्चन पूछ लेता है और इस टाइप के क्वेश्चन आने के चांसेस रहते हैं। अब देखिए यहाँ पर मैंने एक टर्म यूज़ किया मोलैरिटी, जिसको मैंने कैपिटल एम से रिप्रेजेंट किया। तो आपके मन में आया होगा कि ये मोलैरिटी क्या होता है, तो चलिए इसको भी थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। मोलैरिटी बेसिकली आपका एक कंसंट्रेशन टर्म है जिसका फॉर्मूला होता है number of moles of solute divided by volume of solution in litres. Volume of solution, solution किस में लेंगे? लीटर्स में। अब याद करिए जो number of moles of solute का फॉर्मूला है वो हमने class 9th में पढ़ा था, वो क्या था? Gram amount divided by molar mass. और मोलर मास हमको पता है कि हमने ग्राम्स में लेते हैं। तो एक तरीके से आपका मोलैरिटी का जो फॉर्मूला है वो है number of moles of solute divided by volume of solution in litre. Solute क्या हो गया? आपका सॉल्यूशन का दो पार्ट होता है। सॉल्यूशन जो है वो आपका दो पार्ट से मिलके बनता है, किससे? सॉल्यूट और सॉल्वेंट से। अब जो चीज़ आपका ज़्यादा अमाउंट में प्रेजेंट होता है उसको सॉल्वेंट कहते हैं, और जो चीज़ कम अमाउंट में प्रेजेंट होता है उसको हम सॉल्यूट कहते हैं। तो यहाँ पर आपका मोलैरिटी के फॉर्मूले में सॉल्यूट का इंपॉर्टेंस है। फॉर्मूला है number of moles of solute divided by volume of solution in litre. इसका यूज़ तो अभी आपको कहीं नहीं आएगा, पर आप इसको अभी याद रखिए, मोलैरिटी है और इसको डिनोट कैसे करते हैं? कैपिटल एम से। अब इसके बाद हम वापस चलते हैं अपने पीएच स्केल पर जो हम लोग पढ़ रहे थे। अब देखिए जैसा हमने एक लिथमस पेपर पढ़ा था, मिथाइल ऑरेंज पढ़ा था और फिनोफ्थलीन पढ़ा था, ये सब हमने बेसिक इंडिकेटर्स पढ़े थे। इसी तरीके का एक एग्जाम्पल होता है आपका यूनिवर्सल इंडिकेटर। अब जितने भी हमने पहले के इंडिकेटर्स पढ़े थे वो जो हमारे एसिड और बेस है उसमें रिलेटिव स्ट्रेंथ नहीं बता पाते, यानी हम उसमें आपस में कंपेयर नहीं कर सकते।
पर यहाँ पर जो हम यूज़ कर रहे हैं यूनिवर्सल इंडिकेटर, यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट एसिड या फिर डिफरेंट डिफरेंट बेसेस को हम आपस में कंपेयर कर सकते हैं। कैसे कंपेयर कर सकते हैं? उनकी पीएच वैल्यू के हिसाब से। ये देखिए जो आपको नीचे दिख रहा है ये आपका यूनिवर्सल इंडिकेटर है। अब देखिए जब आपका अलग-अलग पीएच है तो उस केस में ये आपको डिफरेंट डिफरेंट कलर्स दे रहा है। जैसे अगर आपका पीएच वन है तो ये रेड दे रहा है, फिर जैसे जैसे पीएच बढ़ रहा है इसका कलर ऑरेंज से येलो साइड जा रहा है, फिर देखिए बीच में ग्रीन है, फिर जैसे जैसे बेसिक नेचर बढ़ रहा है वैसे वैसे देखिए इधर सी ग्रीन कलर है, लाइट ब्लू, फिर ब्लू बढ़ता जा रहा है और एंड में आते आते आपका पर्पल कलर हो जा रहा है और लास्ट में ये वॉयलेट हो जा रहा है। तो अगर हमें इसमें रिलेटिव स्ट्रेंथ कंपेयर करना हो या फिर दो एसिड या दो बेस को कंपेयर करना हो तो हम इस यूनिवर्सल इंडिकेटर को यूज़ करेंगे और उसके कलर से हम बता देंगे कि किसका पीएच ज़्यादा है, किसका पीएच कम है, कौन स्ट्रॉन्ग एसिड है या फिर कौन वीक एसिड है। अब आज का लास्ट टॉपिक है importance of pH in our everyday life, यानी जो हमारा पीएच स्केल है या फिर डिफरेंट सब्सटेंसेस के जो पीएच होते हैं, power of hydrogen and concentration, इसका हमारे रेगुलर लाइफ में, एवरीडे लाइफ में क्या यूज़ है। तो देखिए यहाँ पर आप लोग को एक टेबल दिया गया हुआ है जिसमें यहाँ पर कुछ सब्सटेंसेस लिखे हुए हैं, उसके सामने उसका पीएच मेंशन है। अब यहाँ जहाँ लिखा हुआ है प्योर वाटर, जिसका पीएच लिखा है सेवन, ये आपका होता है न्यूट्रल। सेवन के ऊपर जितने भी हैं ये आपके एसिडिक नेचर के हो गए और सेवन के बाद यहाँ से लेकर फोर्टीन तक ये आपके बेसिक नेचर के हो गए। अब सब्सटेंसेस के हम पीएच देख लेते हैं। जो हमारा कंसंट्रेटेड एचसीएल है, कंसंट्रेटेड हाइड्रोक्लोरिक एसिड, उसका पीएच जीरो है। अब इसको जैसे हम डाइल्यूट करते जाएंगे इसका पीएच बढ़ता जाएगा, तो डाइल्यूट एचसीएल का पीएच हो गया वन। इसी तरह से गैस्ट्रिक जूसेस का वन पॉइंट फोर, लेमन जूसेस का टू पॉइंट फाइव, विनेगर यानी आपका acetic acid C H three C double O H, इसका होता है पीएच फोर। फिर टोमेटो जूस, इसका फोर पॉइंट वन, कॉफ़ी भी आपका एसिडिक नेचर का होता है। सॉफ्ट ड्रिंक्स का पीएच सिक्स होता है। सॉफ्ट ड्रिंक्स में आपका क्या प्रेजेंट होता है? कार्बोनिक एसिड। कार्बोनिक एसिड होता है H two C O three. फिर मिल्क, मिल्क में क्या होता है? लैक्टिक एसिड, जिसकी वजह से इसका पीएच सिक्स पॉइंट फाइव होता है। अब इसके बाद बेस की तरफ आते हैं। बेस में क्या है? सलाइवा। खाना खाने से पहले हमारा पीएच क्या होता है? सेवन पॉइंट फोर, और खाना खाने के बाद पीएच क्या हो जाता है? फाइव पॉइंट एट। फिर नेक्स्ट है ब्लड। ब्लड जो है हमारा बेसिक होता है, उसका नेचर क्या होता है? बेसिक, और उसका पीएच है सेवन पॉइंट फोर। फिर एग्स, एग्स का पीएच है सेवन पॉइंट एट। टूथपेस्ट जो हम लोग करते हैं इसका पीएच आठ से नौ होता है। Baking soda solution, baking soda क्या हो गया आपका? Sodium bicarbonate N A H C O three.
इसका पीएच होता है 8.5। फिर है वॉशिंग सोडा, वॉशिंग सोडा का पीएच है 9। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया या फिर जिसे हम कहते हैं मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, इसका पीएच है 10.5। हाउस होल्ड अमोनिया, इसका पीएच है 11.6। Dilute sodium hydroxide, sodium hydroxide क्या है आपका NaOH, जब इसको डाइल्यूट हम ले रहे हैं तो 13, और जब इसे कॉन्सेंट्रेटेड कर देंगे तो ये स्ट्रॉन्ग बेस बन जाएगा और उसका पीएच हो जाएगा 14। अब यहाँ पर जो आपको पीएच वैल्यूज़ दिया हुआ है ये आपको याद तो नहीं करना है, पर आपको एक मोटा-मोटा आइडिया ले लेना है कि कब एसिडिक नेचर है, किस सब्सटेंस का बेसिक नेचर है, और यहाँ पर कुछ-कुछ का याद कर लेना भी ठीक रहेगा। जैसे आप ब्लड का याद कर लीजिएगा, टूथपेस्ट का देख लीजिएगा, आपके जो सॉफ्ट ड्रिंक्स होते हैं, मिल्क होते हैं, विनेगर होता है, साथ में सलाइवा, ये सब का पीएच वैल्यू आप लोग याद कर लीजिएगा। साथ में एक और पीएच वैल्यू आप लोग याद कर लीजिए, वो है रेन वाटर का। रेन वाटर क्या होता है, जब एसिड रेन होता है उसकी बात कर रहे हैं। जब हमारा एसिड रेन होता है तो उसका पीएच होता है 5.6। जब वाटर का पीएच वैल्यू 5.6 से कम हो जाता है तो उस केस में हम बोलते हैं कि रेन एसिडिक हो गई। और एसिडिक रेन क्यों होती है, उसका रीज़न है कि हमारे एटमॉस्फेयर में क्या होता है, सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, SO2 और NO2, ये क्या होते हैं, जब पानी के कांटेक्ट में आते हैं, जब बारिश होता है, मतलब H2O से कांटेक्ट में आए तो ये एसिड फॉर्म कर लेते हैं। कौन सा एसिड, SO2 जब H2O के साथ फॉ-, अ, मिलेगा तो फॉर्म होता है सल्फ्यूरस एसिड H2SO3। साथ में NO2 जब H2O के साथ फॉर्म होगा तो बनेगा H2NO3, यानी नाइट्रस एसिड और सल्फ्यूरस एसिड। ये दोनों फॉर्म होने की वजह से आपका जो रेन का नेचर है वो एसिडिक हो जाता है। तो देखिए एग्जाम में क्वेश्चन भी कई बार पूछ लेता है कि पीएच ऑफ एसिड रेन बताइए, तो उसका आंसर हो जाएगा 5.6। और साथ में ये भी पूछ सकता है कि एसिड रेन का रीज़न क्या है, तो आंसर है कि SO2 और NO2, sulphur dioxide और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जो हमारे एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट है उसकी वजह से ये सल्फ्यूरस एसिड और नाइट्रस एसिड फॉर्म कर लेता है। और ओवरऑल जो हमारा वाटर का बिहेवियर है वो न्यूट्रल से एसिड की साइड शिफ्ट हो जाता है। अब कुछ और इंपॉर्टेंस देखते हैं पीएच की हमारी एवरीडे लाइफ में। पीएच इन डाइजेस्टिव सिस्टम। अब आप लोगों ने बायो में ज़रूर पढ़ा होगा कि जो हमारा पेट है, स्टमक है, वो हाइड्रोक्लोरिक एसिड यानी जो आपका HCl है इसको सेक्रेट करता है, और जो हमारा डाइल्यूट HCl होता है ये डाइजेशन ऑफ फूड में हमें हेल्प करता है। किस में हेल्प करता है? डाइजेशन ऑफ फूड में। जब तक ये एक लिमिटेड अमाउंट में हो रहा है यानी कम अमाउंट में है तब तक तो ठीक है, पर कभी-कभी क्या होता है, ओवर ईटिंग वगैरह की वजह से हमारे पेट में या फिर हमारे स्टमक में एक्सेस एसिड प्रोड्यूस हो जाता है। क्या होता है, जितना हमको रिक्वायर्ड है उससे ज़्यादा एसिड आ जाता है।
जिसकी वजह से हमें पेट दर्द वगैरह या फिर पेन दर्द होने लगता है या इरिटेशन वगैरह होने लगता है। तो उस केस में इसको क्योर करने के लिए हम क्या करेंगे, हम बेस को इंटेक करेंगे। अब बेस को हम क्यों लेते हैं, क्योंकि देखिए यहाँ पर ऑलरेडी एसिड है। अब एसिड जब ज़्यादा हो गया तो अब इसके साथ हम क्या करेंगे, बेस मिला देंगे। बेस मिला के हम क्या करेंगे, इसको न्यूट्रलाइज करने की कोशिश करेंगे ताकि ये नॉर्मल हो जाए। तो यहाँ पर जैसे आपका एक्सेस एसिड की वजह से इनडाइजेशन हो गया, और इस इनडाइजेशन को ठीक करने के लिए हम बेसिस का इंटेक करते हैं, बेसिस खाते हैं, और जो हम इंटेक करते हैं उसे कहते हैं एंटासिड। क्या कहते हैं, एंटासिड। याद रखिएगा नहीं आप लोग। और इस एंटासिड का मतलब क्या होता है, एंटी एसिड। और इनका काम क्या होता है कि ये जो एक्सेस एसिड प्रोड्यूस हुआ है इसके साथ मिलके न्यूट्रलाइज कर दें और जो ओवरऑल पीएच हमारे स्टमक का है उसको वापस मेंटेन कर दें। अब यहाँ पर जो हमें इनडाइजेशन ड्यू टू एसिडिटी हो रहा है, इसके लिए एंटासिड जो भी लेते हैं उसका दो एग्जाम्पल आप लोग याद रख लीजिएगा। एक है आपका मिल्क ऑफ मैग्नीशिया जो आपने लास्ट पेज पे देखा है, और ये हमारा कुछ और नहीं मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड होता है। क्या होता है, M G O H whole twice. दूसरा एंटासिड आप लोग याद कर लीजिए, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट या फिर सोडियम बाइकार्बोनेट, जिसका दूसरा नाम बेकिंग सोडा भी होता है, बेकिंग सोडा। तो ये दोनों हो गए आपके एंटासिड के एग्जाम्पल। नेक्स्ट पॉइंट है pH change as a cause of tooth decay. तो क्या होता है, जैसे ही हम कोई फूड खाते हैं, किस टाइप का फूड, जैसे शुगर कंटेनिंग फूड, मीठा फूड, तो हमारे माउथ में जो भी बैक्टीरिया वगैरह प्रेजेंट होते हैं वो इस फूड को ब्रेक, ब्रेक डाउन कर देते हैं और इस फूड या फिर शुगर को ब्रेक डाउन करके एसिड फॉर्म करते हैं। एसिड आपका क्या, जैसे लैक्टिक एसिड फॉर्म कर दिया। तो क्या हुआ, एक तरह से जैसे आपने कोई शुगर वाला आइटम खाया तो खाना तो आपके पेट के अंदर चला गया, पर जो आपका माउथ है वो क्या हो गया, एसिडिक नेचर का हो गया, उसमें एसिड का अमाउंट बढ़ गया। और ये किया किसने, जो बैक्टीरिया वगैरह प्रेजेंट है। तो यहाँ पर जो हमारा ओवरऑल माउथ का पीएच था वो क्या हो गया, कम हो गया। अब अगर यहाँ पर पीएच हमारा माउथ का 5.5 से ऊपर है तब तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, पर जैसे ही 5.5 से पीएच आपका कम होता है तो क्या होता है, ये हमारा हार्मफुल होता है। यहाँ पर आपका टूथ डिके जो है वो स्टार्ट हो जाता है। अब समझिए कि टूथ डिके में एक्चुअली होता क्या है। हमारे पास होता है टूथ एनामेल। टूथ एनामेल आपको पता होगा हार्डेस्ट सब्सटेंस ऑफ बॉडी होता है। और एक पॉइंट और याद रखिएगा कि ये जो टूथ एनामेल है ये बना होता है कैल्शियम फॉस्फेट से। किससे बना होता है, कैल्शियम फॉस्फेट से।
अब जब माउथ का पीएच काफ़ी कम हो जाता है, एसिडिक नेचर हो जाता है, जैसे 5.5 से कम हो गया, तो ये इस पे अटैक करता है हमारे टूथ एनामल पे और इसको हार्म पहुंचाता है और इसको धीरे धीरे फिर करोड़ करने लगता है या फिर सड़ाने लगता है और फिर टाइम के साथ धीरे धीरे आपका जो पूरा दांत है वो खराब हो जाएगा। अब देखिए इसको रोकने का तरीका क्या है। रोकने का तरीका यह है कि जैसे अब कोई आप मीठा आइटम खाए उसके बाद आप मुंह धुल लीजिए। कहने का मतलब कि आप लोग अच्छे से कुल्ला वगैरह कर लीजिए जब कोई आप मीठा आइटम खाएं। या फिर दूसरा प्रिवेंशन का तरीका क्या है कि आप टूथपेस्ट यूज़ करते हैं। टूथपेस्ट का मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि पीएच आठ से नौ होता है, यानी बेसिक इन नेचर है। अब देखिए ये क्या कर रहा है, टूथपेस्ट बेसिक इन नेचर है, तो हमारे जब माउथ में गया, ये ऑलरेडी एसिडिक था हमारा माउथ, तो ये बेस इससे मिल करके न्यूट्रलाइज कर देता है, जिससे जो ओवरऑल पीएच है वो 5.5 से बढ़ जाएगा, ऊपर हो जाएगा, और जो हमारा टूथ एनामल को ये हार्म पहुंचा रहा था, जो एफेक्ट कर रहा था, उसको रोक देगा। और इन्हीं सब की वजह से जो आपने अभी पूरा पढ़ा, इसी की वजह से आपको बोला जाता है कि आप sweets, toffees, ice creams, chocolates या फिर जितने भी मीठे चीज़ होते हैं उसको आप थोड़ा कम खाया करिए। Next importance of pH in our everyday life क्या है? Plants and animals are sensitive to pH changes, यानी जो हमारे प्लांट्स और एनिमल्स हैं ये बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं पीएच चेंजेस में। अगर पीएच जो उनको रिक्वायर्ड अमाउंट है उससे बढ़ जा रहा है या फिर थोड़ा सा भी कम हो जा रहा है तो वो बहुत हार्मफुल होता है। किसके लिए? प्लांट्स और एनिमल्स के लिए। फॉर एग्जाम्पल, जो हमारा सॉइल होता है उसका भी पीएच फिक्स्ड होता है अलग-अलग रीजन में। जैसे कई जगह हमारे सॉइल का जो पीएच है वो एसिडिक होता है और कई जगह ये बेसिक होता है। अब मोस्ट ऑफ द प्लांट्स जो हैं वो जब पीएच किसका, सॉइल का सेवन के अराउंड हो, किसके सेवन के अराउंड हो, तो अच्छी तरीके से ग्रोथ होता है उसमें प्लांट्स का। अब कई जगह पर क्या होता है कि पीएच सात से कम हो गया, सात से कम मतलब वो एसिडिक हो गया, तो उस केस में क्या करते हैं हम बेस का यूज़ करके सॉइल को न्यूट्रलाइज करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर हम बेस का यूज़ करेंगे और बेस में क्या यूज़ करते हैं, जैसे कैल्शियम ऑक्साइड यूज़ कर लिए या फिर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड यूज़ कर लिए, या फिर आप क्या यूज़ कर लेते हैं, कैल्शियम कार्बोनेट। ये सब यूज़ करने से क्या होता है, जैसे आपका एसिडिक नेचर था सॉइल, सॉइल का, ये सॉइल की बात कर रहे हैं, तो जब बेस मिलाने से काफ़ी हद तक न्यूट्रलाइज कर देता है। पीएच सेवन मतलब क्या हो गया आपका, न्यूट्रल हो गया यहाँ पर। इसी तरीके से कुछ रीजन में आपका जो सॉइल है उसका पीएच सेवन से ज़्यादा होता है, यानी सॉइल आपका बेसिक होता है, सेवन से ज़्यादा होता है। यहाँ पर हम क्या बात करते हैं, सेवन से कम की। तो ऐसे जगहों पर हम क्या करते हैं, सॉइल में एसिड मिला देते हैं ताकि जो ओवरऑल पीएच है वो सेवन से जो बढ़ा हुआ है वो घट कर सेवन के पास आ जाए। और यहाँ क्या मिलाते हैं हम, organic matter. Organic matter normal नहीं, ऑर्गेनिक मैटर ऐसा मिलाते हैं जिसमें एसिड कंटेन हो, जिसमें एसिडिक मटेरियल्स हो।
तो ये तो हो गया प्लांट्स के लिए। अब हम देखते हैं एनिमल्स के लिए। जो पीएच है वो इवन ह्यूमन बींग्स हम लोग के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो हमारा बॉडी है, जो ह्यूमन बॉडी है, वो प्रॉपरली वर्क तभी करता है जब पीएच 7 टू 7.8 हो, यानी न्यूट्रल या फिर हल्का सा बेसिक हो। इस रेंज में जब पीएच रहेगा बॉडी का, उस केस में हमारा बॉडी अच्छे से परफॉर्म करता है। इसी तरह जो हमारे एक्वेटिक एनिमल्स हैं, एक्वेटिक एनिमल्स मतलब जो पानी में रहने वाले हमारे एनिमल्स हैं, वो भी एक पर्टिकुलर पीएच रेंज में सर्वाइव कर पाते हैं। अगर पीएच बहुत ज़्यादा हो गया या फिर पीएच बहुत ज़्यादा कम हो गया तो ये बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल होता है एक्वेटिक एनिमल्स के लिए। एक्वेटिक एनिमल्स जैसे आपके फिश हो गए, मछलियाँ जैसे हो गई। तो क्या होता है कभी-कभी, जैसे हमने पढ़ा अभी एसिड रेन का, तो एसिड रेन क्या करता है, हमारा जो वाटर है उसका पीएच क्या करेगा, घटा देता है। नॉर्मल जो हमारा पानी होता है वो आपको पता है कि उसका पीएच 7 होता है न्यूट्रल वाटर का, पर जो एसिडिक रेन होता है, जो एसिड रेन होता है, वो वाटर का पीएच 5.6 या फिर उससे कम कर देता है। जो पीएच रेन का पानी है ये घूम फिर के तो पहुंचता है वहीं लेक्स और पॉन्ड्स में या फिर नदी वगैरह में, और वहाँ पर होते हैं आपके फिशेस या फिर एक्वेटिक एनिमल्स। तो ओवरऑल ये जो सर्वाइवल है फिशेस का या फिर एक्वेटिक एनिमल्स का, ये डिस्टर्ब हो जाता है। डिस्टर्ब होने का मेन कारण क्या है कि जो हमारा नेचर है पानी का वो एसिडिक हो जाता है। अब यहाँ पर इससे बचने का तरीका क्या है कि जो हमारी लेक्स वगैरह होती हैं या फिर नदी वगैरह है, इसमें हम कैल्शियम कार्बोनेट डालते हैं। कैल्शियम कार्बोनेट डालने से क्या होगा कि जो एसिडिक नेचर है, ये एक तरह से बेस है, तो एसिड बेस आपस में कंबाइन करके काफ़ी हद तक इसको न्यूट्रल करने की कोशिश करेंगे, इसका पीएच 7 लाने की कोशिश करेंगे। तो इससे क्या होगा, जो एक्वेटिक एनिमल्स हैं, जो एक्वेटिक लाइफ है, वो बच जाएगा। अब आज का लास्ट पॉइंट है self defence by animals and plants through chemical warfare. मतलब सेल्फ डिफेंस करना है, यानी अपने आप की रक्षा करना, अपने आप को बचाना। किससे? एनिमल्स और प्लांट्स से। और कैसे? केमिकल वॉरफेयर से, मतलब केमिकल्स का यूज करके। तो देखिए क्या होता है, जब किसी इंसान को हनी बी काट लेता है, हनी बी क्या आपका मधुमक्खी हो गया, तो ये क्या करता है, एक एसिड इंजेक्ट कर देता है, एक एसिड डाल देता है बॉडी में, जिसकी वजह से बहुत दर्द, बहुत पेन होता है और जलन भी होता है, इरिटेशन भी। तो अब इसको क्योर करने का या फिर ठीक करने का तरीका ये होता है कि जिस जगह पर काटा है वहाँ पर आप बेकिंग सोडा अप्लाई करिए। क्या अप्लाई करिए? Baking soda. अब यहाँ तक आप लोग तो समझ ही गए होंगे कि हम बेकिंग सोडा क्यों लगा रहे हैं। क्यों? जैसे यहाँ पर ये एसिड डाल दिया बॉडी में, अब बेकिंग सोडा होता है आपका बेस। बेकिंग सोडा क्या है आपका? NaHCO3। तो क्या होता है, एसिड और बेस आपस में मिलकर क्या करते हैं, न्यूट्रलाइज कर देते हैं।
जिसकी वजह से ओवरऑल जो डंक वाली जगह है जहाँ पर हनी बी का स्टिंग है वहाँ पर हमको आराम मिलता है या फिर रिलीफ मिलता है। इसी तरीके से एक होता है वास्प स्टिंग। वास्प स्टिंग क्या हो गया आपका? ततई का डंक। तो ये क्या करता है, हमारे बॉडी में बेस इंजेक्ट कर देता है। जैसे हनी भी आपका एसिड इंजेक्ट कर रहा था, ये जो वास्प स्टिंग होता है ये हमारी बॉडी में बेस इंजेक्ट कर देता है। तो अब इससे बचने का तरीका क्या होगा कि यहाँ पर हम एसिड अप्लाई कर दें। और एसिड कैसे? माइल्ड एसिड। माइल्ड एसिड मतलब हल्का एसिड अप्लाई करेंगे। और यहाँ पर हम क्या यूज़ कर सकते हैं, जैसे विनेगर का यूज़ कर लें। विनेगर वही आपका C H three C O H, जिसे आप एसिटिक एसिड भी कहते हैं। तो इसको यूज़ करने से क्या होगा, जब एसिड और बेस आपस में रिएक्ट करेगा तो ये न्यूट्रलाइज कर देगा, और फिर जैसे ऊपर वाले केस में था सेम चीज़ यहाँ पर भी हो जाएगा। और यहाँ हमने जैसे हनी बी का स्टिंग पढ़ा, इसी तरीके से होता है एंट का स्टिंग, यानी जब चींटी काटती है तो वो भी हमारे बॉडी में एसिड प्रोड्यूस कर देती है। कौन सा एसिड? मिथेनोइक एसिड, ये हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था। और इससे बचने का तरीका क्या है, सेम वही आप बेकिंग सोडा अप्लाई कर देंगे जिस जगह पे काटा है तो आपको आराम मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ तक था आपका ओवरऑल वीडियो पीएच पर और पीएच की इंपॉर्टेंस पर हमारी डेली लाइफ में। अब नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे सॉल्ट्स के बारे में और फैमिली ऑफ सॉल्ट्स के बारे में। तब तक के लिए ऑल द बेस्ट, जय हिंद।